मुझसे टाइम मांगा था, मिलने के लिए टाइम मांगा था और जैसे ही कल उनकी चुठी आई, मैंने उनको टाइम दिया आज सबे साड़े दस बजे से आते जन्था पाटी का जो पूरा विधायक दन है वो दुल्दी सेचिवाले में बैठा हुआ हमने उनको काफी डीटेल में समझाया कि किस तरह से जो पूरा सर्विस्स माइटर है कि किसी की भी प्रक्टी करती है, बस मार्शल्स को पर्मनेंट करना है, रेगिलराइज करना है ये सारा सर्विस माइटर्स में आता है और क्योंकि यह सर्वेस真 क्राइज में आता है तुसे भारतिय जंठा पर्प्टी के विधायक डर को भी पता है कि सारे सर्वेस scientists हैं और यह सारे अधिकार LG साहब के पास हैं पिनद्र सर्कार के पास हैं बस मार्शल्स भी इस बात को जानते हैं, परंतु भार्तिय जंटा पार्टी के विधायत बस मार्शल्स को बरगलाने की कोशिश कर गए, उनको जोट बोलने की कोशिश कर गए थे, कि ये क्राम चुनियों, इस सरकार ने रोका हुआ है, लेकिन आज भार्तिय जंटा पार्टी ते लिगुद घृट पर फूरवर मार्शल्स को निकल दिया उसके बाद आज हूँ हमारे पास आए वह साँ आपज जाने को तैयार भी नहीं थे उन्हों करी आज हुआ है क्याबिनेट का प्रस्ता होना चाहिए हमने वहीं पर एमर्जेंसी कैबिनेट मीटिंग बुलाई हाथों हाथ बुलाई और जो दिल्ली विधाल सभा ने रेजलूशन पारित किया था बस मार्शल्स को रेगुलराइज करने का वह हमने वहाँ पर क्याबिनेट में साइन किया उसकी एक कॉपी भारतिय जन्ता पाटी को भी दी लेकिन भारतिय जन्ता पाटी एक्सपोज हुई क्योंकि पहले वो एलजी ऑफिस में चलने को तयार नह यहां आपस क्याबिनेट योट को पैस कड़ें तो पूरी तरह बस मार्शलों के यह ड़काबाजी करा हुँ जो काम चुनी होई सरकार को करना था वो चुनी होई सरकार ने चुनी हुई सरकार ने बस-Marshall को पक्का करने का Cabinet decision ले लिया अबॉल भारतिय जन्तापाटी के कोड़ में है भारतिय जन्तापाटी जो बस-Marshall को बर्गलाने की कोशिश कर रही है उन्हें निस गाइड करने की कोशिश कर रही है मेरी उन से अपील है कि अब कैबिनेक ने पास कर दिया है सारे बस मार्शल्स और सिविल डिफेंस वॉलेंटियर्स को रेगिलराइज करने का निड़ने लिया है अब भारती जंता पार्टी उनको रेगिलराइज कराए और उनको लिएक की पच्छ दिलिए है